दोस्तों हम सभी प्राया अपने घरों में सरसो के तेल का उपियोग सबजियां या फिर नॉन वेजिटेरियन आइटम बनाने के लिए करते हैं सरसो के तेल को हेल्दी ओयल भी माना गया है सरसो के तेल से मालिज भी की जाती है परंतु आजकल सरसो के तेल में मिलावट की रिपोर्ट आ रही है दोस्तों वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूँ सरसो के तेल में सत्या नसी के बीज से निकलने वाले तेल की अडल्टेशन याने की मिलावट की जाती है आपको बता दूँ कि सत्या नासी याने की आरगी मोन मेकसिकाना एक कटीला पोदा है जो प्राया सड़क के किनारे या फिर वेस्ट लेंड में पाय जाता है उसका उससे निकलने वाला तेल हमानों सरीर के बहुत हानी कारक होता है आरगी मोन मेकसिकाना याने की सत्या नासी के पेल में हानी कारक एलकुलाइड सैंगेरीन पाया जाता है जिससे मानों में पैरलिसिस याने की लगवा जैसी बिमारी देखी गई है नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर केशव चंदराजन्स पुना उपस्तितों आपकी सेवा में एक बहुप योगी जानकारी के साथ फसाई यनि की Food Security and Standard Authority of India जो की भारत में खाद पदार्थों के मानकों को निर्धारन करती है फसाई ने खाद य तेल निर्मान करने वाली कमपनी को सकत आदेश दिया है कि मस्टर्ड ओयल में किसी भी तरह की मिलावट नहीं की जानी है परंतु भारत जैसे देश में खाद पदार्थों में मिलावट एक आम बात है दोस्तों मैं आज आप लोग को तीन आसान ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिसकी सहता से आप इस बात की पहचान कर सकते हैं कि आपके द्वारा उप्योग किया जाने वाला सरसो का तेल सुद्ध है या उसमें किसी तरह की मिलावट की गई है दोस्तों सुद्ध सर्सों का तेल देखने में गाड़ा और चमकदार होता है सुद्ध सर्सों के तेल को सुंगा जाये तो नाक में तेज जलन महसूस होती है जब सुद्ध सर्सों के तेल को आँख के करीब लाया जाये तो आँख में भी जलन महसूस होती है आपको बता दूँ कि सर्सों के तेल में आइसो थायो सायनेट नाम का फाइटो केमिकल पाया जाता है जिसके कारण से आँख और नाक में जलन महसूस होती है दोस्तों यदि सुद्ध सर्सों के तेल को हाथ में लगाया जाए तो उसकी महक कौफी लंबे समय तक बनी रहती है दोस्तों यदि सुद्ध सरसों के तेल को रेफरिजरेटर में रखा जाए यदि तेल सफेद परत लिए जम जाए तो समझ जाए कि आपके सरसों के तेल में किसी और तेल की मिलावट की गई है तो देख सकते हैं रेफरिजरेटर में रखने के बाद इस तेल में सफेद परत जम चुकी है यने की इस तेल में किसी दूसरे तेल की मिलावट की गई है यदि सरसो के तेल को टेस्ट्यूब में डाल के उसमें कुछ बूंद नाइट्रिक एसिड डाला जाए और इस मिसरन को गरम कर दिया जाए यदि यह मिसरन लाल हो जाए तो समझ जाए कि आपके सरसो के तेल में मिलावट की गई है